जब सत्ता की ताकत के सामने सवाल कमजोर पड़ जाएं तो आवाज बुलंद करनी पड़ती है। बोल कि लब आजाद हैं तेरे। न्यूज क्लिक पर मेरे साथ।
बोल के लब आजाद है तेरे।
न्यूज क्लिक की स्वतंत्र और आजाद पत्रकारिता को समर्थन दीजिए। इस लिंक पर क्लिक कीजिए, ज्वाइन पर क्लिक कीजिए और उसके बाद हमारी मेंबरशिप को ग्रहण कीजिए। आपके सामने तीन विकल्प हैं। मैं न्यूज क्लिक के तमाम दर्शकों का धन्यवाद देना चाहूंगा। इस मुश्किल वक्त में आप लोग न्यूज क्लिक का साथ दे रहे हैं हमारी सदस्यता को ग्रहण कर कर, ताकि हम आपकी आवाज को बगैर डरे, बगैर किसी दबाव के उठाते हुए आगे बढ़ सकें। और अब बात करते हैं आज न्यूज क्लिक की। दोस्तों, न्यूज क्लिक की मैं आपसे बात करूं, सबसे पहले एक आंकड़ा दिखाना चाहूंगा जो इस वक्त आपकी स्क्रीन पर है। आज जानते हैं पिछले 24 घंटे में करीब 4.12 लाख कोविड के नए केसेस सामने उभर कर आए हैं और पिछले 24 घंटों में 4000 लोगों की मौत हुई है, 3980 मौतों की। और ये जो मौतों का आंकड़ा है ना दोस्तों, मैं दावे के साथ कह सकता हूं इससे 10 गुना ज्यादा लोग मरे होंगे, क्योंकि जो तमाम पत्रकार Delhi के अंदर, UttarPradesh के अंदर, गुजरात के अंदर, MadhyaPradesh के अंदर पड़ताल कर रहे हैं, उन्हें पता चल रहा है कि दरअसल असल जो मृत्यु का आंकड़ा है वो 10 गुना ज्यादा है। तो ये 4000 का आंकड़ा नहीं है, ये हो सकता है 40,000 का आंकड़ा हो, यानी कि रोज 30 से 40,000 लोग मारे जा रहे हैं। अब आपके स्क्रीन पर इस महाशय को देखिए, इसका नाम है Tejasvi Surya. ये भारतीय जनता पार्टी का सांसद है। कल ये बेंगलुरु के एक अस्पताल में घुसा और उस कोविड रूम में काम कर रहे 206 लोगों में से इसने 17 लोगों का नाम निकाला और यह बोला कि ये मुसलमान यहां काम क्यों कर रहे हैं। इसके दखल के चलते दोस्तों उन 17 लोगों को निकाल दिया गया या निकाला जा रहा है। मगर मैं खबर आपको क्यों बतला रहा हूं? मैं खबर आपको यह बतला रहा हूं कि पहली बात, रोज आधिकारिक तौर पर 4000 और अनऑफिशियली हो सकता है 30 से 40 हजार लोग मारे जा रहे हों। और ये लोग क्या चाहते हैं कि आप लोग उसी तरह से हिंदू मुसलमान में फंसे रहे। मैं इसकी चर्चा बाद में करूंगा। अब इस खबर को देखिए, कोरोना की एक तीसरी लहर भी आएगी और आना तय है, हमारे वैज्ञानिकों का मानना है। आप कल्पना कर सकते हैं उसकी क्या हालत होने वाली है दोस्तों, देश की क्या हालत होने वाली है। आज भी रोज आप जद्दोजहद करते हैं, लोगों की जान बचाने की कोशिश करते हैं, तो आपको नाकामी हाथ लगती है। एक तीसरी लहर, और क्या सरकार इसके लिए तैयार है? मैं आपको दो घटनाएं बताता हूं जो कल रात से मेरे साथ हुई है।
मेरी बेटी की दोस्त, उनकी मां की हालत एक अस्पताल में बिगड़ रही थी जो मेरे घर के पास है। वहां ऑक्सीजन खत्म हो रहा था। किसी तरह से उन्हें एक दूसरे अस्पताल में शिफ्ट कराया गया वेंटिलेटर में। आज सुबह मुझे पता चला कि उनकी मां अब इस दुनिया में नहीं है। मैं निशब्द हूं उसके बाद दोस्तों। बिलासपुर में मेरा अपना ममेरा भाई, 27 साल का मेरा अपना ममेरा भाई, जिंदगी और मौत के बीच झूल रहा है। मौसी का हाल बहुत बुरा है दोस्तों। बहन का फोन आता है, बहन कहती है कि दादा क्या उन्हें आप रायपुर में शिफ्ट करा सकते हैं? मैंने भूपेश बघेल जी के ऑफिस में विनोद वर्मा से बात की और विनोद जी ने कहा हाँ अभिसार जी हो जाएगा। मगर फिर परिवार के सामने एक धर्म संकट था, क्योंकि बिलासपुर से रायपुर के बीच में 110 किलोमीटर की दूरी है। इतना बड़ा रिस्क वो परिवार कैसे उठा सकता है? मौसी का हाल बहुत बुरा है दोस्तों। ये दर्द भरी दास्तानें इतनी सामने उभर कर आई हैं। पिछले एक महीनों में मैंने अपने 5 रिश्तेदारों को खोया है। मेरे पापा के 2 बचपन के साथी जिनके गोद में मैं खेला हूं, उनकी मृत्यु हो गई है। आप और हम सब दर्द के एक दास्तान से गुजर रहे हैं और हमारे जो हुक्मरान हैं, हमारे जो राजनेता हैं, वो हमें अब भी इस घटिया सियासत में बांध कर रखना चाहते हैं। Tejasvi Surya क्या करता है दोस्तों? एक कोविड रूम में जाता है, वहां पर भ्रष्टाचार की जांच करने, और वहां जाकर वो पूरी एक लिस्ट पढ़ना शुरू करता है कि ये देखिए तुम्हारे यहां ये मुसलमान क्यों काम कर रहे हैं। उस कोविड रूम के अंदर 200 कार्यकर्ता थे, मगर उसकी नजर उन 17 मुसलमानों पर गई। उस कोविड रूम के अंदर वो मुसलमान और हिंदू साथ मिलकर लोगों की जान बचाने का प्रयास कर रहे थे, मगर ये गया और उसने उन 17 मुसलमानों पर हमला किया। इससे फायदा क्या हुआ उसको मैं बताता हूं। इससे फायदा यह हुआ कि इनके जो 2 कौड़ी के भक्त हैं ना जहरीले, वो खुश हो गए कि देखो मुसलमानों को इसने ठिकाने लगा दिया। मगर वहां का जो कोविड प्रचार जो तंत्र है वो किसके अंतर्गत काम कर रहा है? बीजेपी सरकार के अंतर्गत। कर्नाटक में किसकी सरकार है? बीजेपी की सरकार है। इस शख्स येदियुरप्पा की सरकार है। अगर वहां भ्रष्टाचार हो रहा है तो जिम्मेदार कौन है? वहां का एमपी बीजेपी का है, एमएलए बीजेपी का है, सरकार वहां बीजेपी की है, केंद्र में सरकार बीजेपी की है। मगर यह आदमी क्यों गया मुसलमानों को टारगेट करने? ताकि आपका ध्यान असल मुद्दों से हट जाए। ये देखिए आदमी किस तरह से जाके ये नाम गिनवा रहा था मुसलमानों का। ये वीडियो देखिए दोस्तों।
Tahir Ali Khan, Sadiq Basha, Mohammad Zayed, Alsai Sair, Umer Khan, Salman Khurif, Zameer Pasha, Zabiullah Khan, Syed Hasnain, Syed Shahid. Who are these people?
Application call ಮಾಡ್ತೀವಿ ಸರ್ ಓಪನ್.
ಏನ್ ಅಪ್ಲಿಕೇಶನ್?
ಇವ್ರುಗಳು ಮಾತ್ರನೇ ಅಪ್ಲಿಕೇಶನ್ ಹಾಕಿದ್ರ?
ऐसा ये क्यों कर रहा है? क्योंकि ये जानता है कि ना केंद्र में ना राज्य में इसकी पार्टी लोगों की मदद कर पा रही है। तो इसके पास एक बहुत आसान सा तरीका है, यहां पर भी हिंदू मुस्लिम कर दो और जनता के दिमाग में इतना कचरा भरा हुआ है कि जनता को लगेगा अरे वाह, हमें तो निजात दिला दी, हमें बचा लिया। इस पॉलिटिकल पार्टी का वही अंदाजे बयां है, लोगों के अंदर एक काल्पनिक भय करना। Delhi में चुनाव जीतने के लिए तुमने पूरा जहरीला प्रचार किया, तमाम रिकॉर्ड पार करवा दिए तुमने। प्रवेश साहिब सिंह, अनुराग ठाकुर, खुद गृह मंत्री AmitShah, इस कदर जहरीले बयान नहीं जीते, उसका परिणाम आप देखते हैं। Delhi में दंगे हो गए, कई सालों में जहां Delhi में दंगे नहीं हुए, दंगों में 60 लोग मारे गए। बंगाल के अंदर 11 लोग राजनीतिक हिंसा में मरते हैं और इस राजनीतिक हिंसा में सिर्फ बीजेपी के लोग नहीं मरते हैं, उनमें तृणमूल कांग्रेस से भी 4 से 5 लोग होते हैं, वामपंथी दलों के भी लोग मारे जाते हैं। और वामपंथी दल के लोग मारे जाते हैं, मगर वामपंथी दल ममता बनर्जी पर उंगली उठाते हैं, मगर वो साथ में ये भी कहते हैं कि भारतीय जनता पार्टी माहौल को उग्र कर रही है, माहौल का सांप्रदायिकरण कर रही है। और मैंने खुद कहा जिम्मेदारी ममता बनर्जी है, क्योंकि क्योंकि आप पश्चिम बंगाल की सबसे लोकप्रिय नेता हैं, आपकी जिम्मेदारी है वहां अमन चैन रहे। आप दीदी हैं, दादा मत बनिए, यह मैंने कहा था। और ममता बनर्जी मुझे उम्मीद है कोशिश भी करेंगी, मगर यह भी हकीकत है कि परसों तक, परसों रात तक उनके हाथ में लॉ एंड ऑर्डर नहीं था, वो चुनाव आयोग के अंतर्गत था, वहां पर जो है चुनाव आचार संहिता चल रहा था। इसका मतलब मैं ममता बनर्जी को बचा नहीं रहा हूं, मैं सिर्फ यह बता रहा हूं कि वहां पर भी ये लोग हिंदू मुस्लिम कर रहे थे, झूठे वीडियोस का प्रचार प्रसार कर रहे थे ताकि माहौल और और उग्र हो। Delhi में तुम्हारे नतीजा आपके सामने है, पश्चिम बंगाल में तुम्हारे, अब तुम वहां पर भी वही करना चाहते हो। Tejasvi Surya, शर्म नहीं आती इस आदमी को। अब देखिए भोपाल से सांसद प्रज्ञा क्या कह रही हैं आपकी स्क्रीन पर। मुमताज लोकतंत्र, हिंदुओं, बीजेपी के कार्यकर्ताओं की निर्मम हत्या, बलात्कार, हे कलंकिनी, बस शटे शटेयम समाचरेत, टिट फॉर टैट करना ही होगा, राष्ट्रपति शासन और एनआरसी बस यही उपाय है। संतों और वीरों की भूमि पर ताड़का का शासन हो गया है, अब तो राम ही बनना होगा, जय श्री राम। पहली बात, खुद भारतीय जनता पार्टी की एक्टिविस्ट अपर्णा रॉय सामने आई थी कि मेरा बलात्कार नहीं हुआ है, तो बलात्कार की सारी आपकी खबरें झूठी हैं। दूसरी बात, प्रज्ञा ये बताइए आप मुझे, मैं आपको साध्वी प्रज्ञा नहीं कहूंगा, मैं साध्वी शब्द का अपमान नहीं करना चाहता हूं। साध्वी का ओहदा मेरे हिंदू धर्म में बहुत ऊंचा है, मैं जानता हूं साध्वी कौन है।
मगर जो महिला एक शहीद को शाप दे सकती हैं, उसके मरने की कामना कर सकती हैं, छब्बीस ग्यारह याद है ना आपको, उसके शहीद को शाप दे सकती हैं, उन्हें मैं साध्वी नहीं बोल सकता, माफ कीजिएगा। आप सामने कब आई? क्योंकि आपको एक एक राज्य में हिंदू मुस्लिम करना था, वो राज्य जिसका आपसे कोई लेना देना नहीं है। आप खुद भोपाल में कहां है मुझे बताइए ना। भोपाल में आपके खिलाफ पोस्टर्स लग रहे हैं कि कहां है प्रज्ञा। मैं आपसे जानना चाहता हूं कि सांसद बनने के बाद आपने कितने लोगों की मदद की है। आपके ट्विटर हैंडल पर मैं देखना चाहता हूं कि आपने कितने लोगों की आवाज को पहुंचाया है, कितने लोग जो अपील कर रहे हैं। मैं समझना चाहता हूं आपसे। मैं देख रहा हूं आपके पूरे ट्विटर टाइमलाइन पर आप सिर्फ आप जो कोरोना पॉजिटिव हो गई थी उसका जिक्र है, मगर मैं देख रहा हूं कि आपने खुद लोगों की कोई मदद नहीं की। कम से कम आपका ट्विटर टाइमलाइन तो यही बता रहा है। और आप क्या कर रही हैं? आप अनर्गल झूठी खबरों का प्रचार प्रसार कर रही हैं, सिर्फ यही कर रही हैं। और इन दोनों का यही काम है, चाहे Tejasvi Surya हो चाहे प्रज्ञा हो। ये लोग पूरी तरह से मुद्दे को भटकाने का प्रयास कर रहे हैं दोस्तों, और यही इस सरकार का अंदाजे बयां। दो और खबरें बताता हूं मैं आपको, एक एक करके आपकी स्क्रीन पर आएंगी। सबसे पहले YogiAdityanath. YogiAdityanath कोरोना काल में वहां की गायों के लिए हेल्प डेस्क बना रहे हैं कि उन्हें ऑक्सीमीटर कैसे दिलाया जाए, उनकी कैसे सेवा की जाए। और दूसरी खबर देखिए दोस्तों, हमारा जो विज्ञान मंत्रालय है कोविड के इलाज में गायत्री मंत्र कैसे सहायक साबित होता है, इस पर शोध करने जा रहा है। इन दोनों खबरों की अहमियत को समझिए आप दोस्तों। इससे पहले कि आप हंसने लगे उन पर, हंसिए मत, धार्मिक मान्यताओं पर हंसते नहीं है, मगर गौर कीजिए, काम में पूरी तरह से नाकाम है सरकारें, मगर गाय का सहारा लेकर, गायत्री मंत्र का सहारा लेकर आपकी भावनाओं में खेला जा रहा है, पर खेला जा रहा है। यही काम Tejasvi Surya ने किया, यही काम विज्ञान मंत्रालय कर रहा है, विज्ञान मंत्रालय, और यही काम YogiAdityanath कर रहे हैं। मगर मैं उम्मीद करता हूं योगी जी कि कल को अगर किसी गाय को तकलीफ हो, क्योंकि एक खबर आई थी कि शेरों को कोरोना, कोरोना हो गया है, कल को अगर किसी गाय को तकलीफ हो और अगर उसका मालिक आपसे मदद की मांग करे तो आप उस पर एफआईआर नहीं कर देंगे, करेंगे तो नहीं ना? क्योंकि आप ही की सरकार का फरमान था, इस वक्त आपके स्क्रीन पर है कि पत्रकार जो लोग मदद की मांग कर रहे थे या जो लोग कोरोना से जुड़ी खबरें दिखा रहे थे, ऑक्सीजन की खबरें दिखा रहे थे, आप उन पर अंकुश डालने का प्रयास कर रहे हैं। इसी तरह से कल को किसी गाय की तबीयत खराब हो जाती है तब आप ऐसी कोई कार्रवाई तो नहीं करेंगे ना? करेंगे या नहीं?
धार्मिक मान्यताएं अपनी जगह हैं दोस्तों, धार्मिक मान्यताओं की जगह हमारे निजी जिंदगी में है। हमारा ईश्वर से साक्षात्कार निजी है, एट अ पर्सनल लेवल है। उसका खेला मत बनाओ, उसका तमाशा मत बनाओ, खासकर तब जब आप अपनी नाकामी को छिपाना चाहते हैं। आप मेरे ईश्वर का इस्तेमाल, मेरे राम का इस्तेमाल, मेरे भगवान का इस्तेमाल सिर्फ इसलिए कर रहे हैं क्योंकि आप अपनी नाकामी छिपाना चाहते हैं। मैं तो सवाल उठाते रहूंगा। कटघरे में सरकार है, मगर कटघरे में सरकार से ज्यादा आप इस देश की जनता हैं, जिस तरह से आपको आए दिन मूर्ख बनाया जाता है। आज भी कोरोना काल में कोई एक ऐसा व्यक्ति नहीं है जिसके परिवार जन की मौत ना हुई हो, किसी की रिश्तेदार की, किसी दोस्त की मौत ना हुई हो। मगर इस माहौल में भी अगर यह सब किया जा रहा है तो सवाल उन पर नहीं है। वो कहावत क्या है कि कुत्ते की पूंछ बारह महीने भी आप रखें नली में तो सीधी नहीं होती है। वो तो जो है सो है करेंगे, Tejasvi Surya वही करेगा। मगर आप, आप जो इस देश की जनता है, आपको सोचना पड़ेगा कि आपको किस तरह से मूर्ख बनाया जाता है, यह आपको सोचना पड़ेगा। आपके सामने एक और खबर देखिए दोस्तों, वैक्सीन्स जो दिए जा रहे थे उसका आंकड़ा देखिए दोस्तों, पहले बढ़ता है। आपके सामने आंकड़ा है, देखिए किस तरह से बढ़ रहा है। सोलह जनवरी से जो बढ़ना शुरू हुआ शुरू हुआ ग्यारह अप्रैल में जाके देखिए सबसे ऊंचा है, और फिर उसके बाद जोरों से गिरना शुरू हुआ। इस खबर के मुताबिक सोलह करोड़ लोगों को अब तक वैक्सीन्स लग चुकी हैं, मगर हो सकता है कि ये पहला डोज हो या कुछ लोगों को दोनों डोज लग गया है। जैसे मुझे, मुझे दोनों डोज लग गए हैं, मेरी वाइफ को एक डोज लगा है, मेरे पापा को दोनों डोज लग गए हैं, मेरी मम्मी को एक डोज लगा है, मेरे चाचा को दोनों डोज लग गए हैं, मेरी चाची को एक डोज लगा है। तो सबको अलग-अलग किस्म का है दोस्तों। मगर आप देखिए वैक्सीन्स के डोज लगातार गिरते जा रहे हैं। ये है वो सवाल जो हमें अपने सरकार से उठाने चाहिए कि आखिर क्यों। पहले तो आपका विश्वास सिर्फ दो वैक्सीन्स पर था, फिर जब राहुल गांधी ने सवाल उठाया तो पहले तो आपने कहा कि तुम वैक्सीन कंपनियों की दलाली कर रहे हो, यही बात कही थी ना रविशंकर प्रसाद और स्मृति ईरानी ने। बाद में राहुल गांधी के कहने के बाद अब आप लोग जो हैं आपने वैक्सीन्स के पांच और डोज मंगवा लिए, पांच और प्रकार मंगवा लिए। तो आपको सोचना पड़ेगा यह सरकार किस तरह से काम कर रही है। मैंने जो तमाम आपके सामने बातें रखी वो तथ्य आप उस पर बहस नहीं कर सकते हैं। आप अपनी अंधभक्ति से, दिमाग के खालीपन की वजह से अगर इस सबको जायज ठहराना चाहो तो आप पर, आप दया के पात्र हैं। मेरे आंकड़े गलत नहीं है यहां पर, दया के पात्र आप हैं, इस बात पर गौर कीजिएगा। और आपके स्क्रीन पर यह है जयशंकर, S. Jaishankar, देश के विदेश मंत्री।
दोस्तों, मैं पूरे विश्वास के साथ और पूरी ज़िम्मेदारी से साथ कहना चाहता हूँ कि आजाद भारत के इतिहास में कई किस्म के नाकारा विदेश मंत्री हुए हैं। एक एस एम कृष्णा हुआ करते थे, मगर यह आदमी तमाम रिकॉर्ड तोड़ रहा है, क्योंकि ये न सिर्फ अहंकारी हैं बल्कि नाकारा भी हैं, और इन्होंने भारत की कूटनीतिक साख को जितना नुकसान पहुँचाया अपने अहंकारी रवैये की वजह से, भारत इस नुकसान से उबरने में कई साल लगा देगा। इन्होंने एक इंटरव्यू दिया है, दो तीन बातें कही हैं। पहली बात इन्होंने ये कही कि भारत के अंदर चुनाव नहीं रुकवाए जा सकते। कोरोना अगर फैल रहा है तो देश दोष चुनावों का नहीं है। बिल्कुल सही कहा, दोष चुनावों का नहीं है, दोष है चुनावों को खींचकर आठ चरण में करवाने का, ताकि भारतीय जनता पार्टी को फायदा हो। पचहत्तर सीटों के लिए तुमने देश को कोरोना में झोंक दिया, पश्चिम बंगाल को कोरोना में झोंक दिया। भूल गए मद्रास हाईकोर्ट ने क्या कहा था? मद्रास हाईकोर्ट ने चुनाव आयोग के बारे में कहा था कि आपके हाथ खून से सने, आप पर खून का केस क्यों ना कर दिया जाए। फिर ये गए थे रोते हुए SupremeCourt के सामने, SupremeCourt ने कहा वापस जाइए आप। तो मुश्किल चुनाव नहीं है माननीय जयशंकर, मुश्किल है चुनावों को खींचना, यह है सवाल। दूसरी बात, कुंभ मेले के बारे में इनसे सवाल पूछा गया तो इनका जवाब सुनिए, बहुत अटपटा सा जवाब है। ये कहते हैं कि दोष कुंभ का नहीं है, और वो कहते हैं आगे कि देखिए ऐसा नहीं हो सकता कि प्रदर्शन में जो भीड़ जुट रही है उस पर आप दोष ना मढ़ें, मगर कुंभ पर दोष मढ़ें। पहली बात यह, इनका इशारा किसान के प्रदर्शन पर था कि अब भी किसान जुटे हुए हैं। मैं पहले भी कह चुका हूँ और आज फिर दोहरा रहा हूँ अपने किसान भाई बंधुओं से, आप लोग अपने जान के लिए आपको सिंघू बॉर्डर तमाम जगहों से हट जाना चाहिए। आप लोग भारतीय जनता पार्टी को पहला पहला करारा तमाचा दे चुके हैं। वहाँ के पंचायत चुनावों में बीजेपी हिल गई है। आप पहला तमाचा दे चुके हैं, अब आपको 2022 तक अपने इस रोष को, अपने गुस्से को बचाए रखना है। मगर मुझे ऐसा लगता है कि आपको अपनी जान के लिए खाली करना चाहिए सिंघू और गाजीपुर बॉर्डर। मगर हकीकत यह भी है कि जहाँ किसान है वहाँ पर कोरोना के कोई बहुत बड़े केसेस नहीं आए हैं। S. Jaishankar को मालूम होना चाहिए कि कुंभ के कई जो जो अपने यात्री हैं वापस गए हैं। MadhyaPradesh का मामला था, नब्बे लोग जाते हैं, सभी के सभी कोरोना से संक्रमित, और उसमें से बीस लोग गायब हो जाते हैं डर के मारे कि हमें अस्पताल नहीं जाना। आप अंदाजा लगा सकते हैं ये लोग किस पैमाने पर कोरोना का संक्रमण करेंगे। लाखों लोग गए थे कोरोना में, उनमें से अगर हजारों लोग भी संक्रमित हुए तो देश इसकी क्या कीमत चुकाएगा और चुका रहा होगा। यह आदमी ग्रेटा थनबर्ग को, रिहाना को, उन पर निशाना साधता है।
और खुद जिस झूठ पर सवार होकर तुम देश की साख बचाने का प्रयास करते हो, देश की बदनामी करने का प्रयास करते हो, अपने अहंकार के चलते तुमने देश की धज्जियां उड़ा दी, उसके बारे में तुम्हारा, उसके बारे में तुम्हारी कोई राय नहीं है। इस देश का दुर्भाग्य जहां ये तीन चेहरों पर गौर कीजिएगा, S. Jaishankar, Tejasvi Surya और प्रज्ञा जैसे सांसद और मंत्री मौजूद हैं। मैं सिर्फ यही प्रार्थना कर सकता हूं कि इन महानुभावों से इस देश को बचाया जा सके और ईश्वर अपनी दैवीय शक्ति से हमें, हमारे लिए एक ऐसा मार्ग साफ करे कि कम से कम इन लोगों की मौजूदगी होते हुए भी हमें तकलीफ ना हो, नुकसान ना हो। बोल के लब आजाद है मैं बस इतना ही। आज कार्यक्रम की शुरुआत में मैं थोड़ा इमोशनल हो गया था, मगर कभी-कभी दोस्तों बहुत मुश्किल होता है इन चीजों से निकलना। एक ऐसा वक्त नहीं गुजरता, एक ऐसा लम्हा नहीं गुजरता, और कभी-कभी प्रोग्राम रिकॉर्ड करते हुए मुझे रोकना पड़ता है क्योंकि आंखों में आंसू आ जाते हैं। और आप सब इस मुश्किल से गुजर रहे होंगे। मैं उम्मीद करता हूं कि हम सब इस, इस मुश्किल से निकलें, इस दर्द की दास्तान से, इस दर्द से उभरें। नमस्कार।